नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalks. weekend ka vaar था ये, आधा जो पड़ाव पार हो चुका है सीजन 14 का। तो यहाँ पर SALMAN khan ने बड़े ही ज़बरदस्त अंदाज में you know interval के बाद दुगना जोश होगा, ये होगा वो होगा, टी ट्वेंटी को जवाब देंगे। भाई इस एपिसोड ने साबित कर दिया है, अगर अभी भी कई लोगों के मन में ये डाउट है कि you know ये REALITY SHOW है, बिग बॉस इंडिया का सबसे बड़ा REALITY SHOW है, तो ये भ्रम अपने दिलो दिमाग से निकाल दीजिए। बिग बॉस एक REALITY SHOW था एक ज़माने में, एकता कपूर के अंदाज में अगर मैं कहूँ, क्योंकि बिग बॉस भी कभी एक REALITY SHOW था। इस एपिसोड में एकता कपूर भी आई थी और लाइट कैमरा एक्शन करके एक बवासीर बना कर रख दिया। ये बवासीर मतलब ऐसा था ना, ये लग ही नहीं रहा था कि weekend ka vaar है, ऐसा लग रहा था कि दोस्ती मिलन रिश्तेदारी काउंसलिंग सेशन चल रही है, ज़रूरत की दोस्ती के जो टास्क शुरू की, भाई ऐसी बीरबल की खिचड़ी जैसी टास्क, मतलब पूरा एपिसोड खींच मारा। ये तो देखिए हम you know day one से देख रहे हैं, मतलब की दोस्ती ये आधे पड़ाव में इन लोगों को याद आई कि आ, you know ये ज़रूरत की दोस्ती है। jaan kumar shanu, nikki tamboli, पवित्रा पुनिया, एजाज, राहुल, इनफैक्ट सब लोग मतलब की दोस्ती ही कर रहे हैं डे वन से, और डील या नो डील। इस एपिसोड में एक बात मुझे बहुत अच्छी लगी जो you know आपको याद होगा, आई थिंक एक दो वीक पहले मैंने पवित्रा पुनिया और एजाज की प्रेम कहानी के ऊपर सिक्सटीज़ की एक कुछ एक्टिंग करके बताया था कि आज मेरी रिश्ता पक्का कर दिया है, मैं नहीं जा पाऊंगी, you know ऐसा करके कुछ मैंने किया था। और सलमान ने ऐसी करके कुछ एक्टिंग करके दिखाई पवित्रा पुनिया की। देखिए जब ये टास्क होती है you know जहाँ पर सब अपना अपना बोल रहे थे, ज़्यादातर तो सबने निकी का और जान का नाम लिया था, लोगों ने कविता कौशिक का भी नाम दिया था, लेकिन SALMAN khan ने आउट ऑफ सिलेबस आकर अली को ही सबसे ज़्यादा मौका परस्त दोस्त की श्रेणी में पटक दिया। और अभिनव को तो मैं अपने रिव्यूज़ में भी हर बार बोलता आया हूँ कि अभिनव ना पूरी you know task हो जाती है, उसके एंड ऑफ द टास्क खुद का पोपट करवा लेता है। और सलमान ने you know हमको तो वो क्लिप्स वगैरह दिखाई, लेकिन अभिनव को भी दिखा देते तो ज़्यादा बेहतर होता, क्योंकि ये लोग क्या सोचते हैं कि सिर्फ एक इंसिडेंट के ऊपर इनके पर्सनैलिटी को जज किया जा रहा है, जबकि ऐसी बहुत सारे इंसिडेंट है जहां पर कि अभिनव का पोपट हुआ। और ये चीज़ तो आप खुद देखते आ रहे हैं, वो डील नो डील के चक्कर में खुद का पोपट करा लेता है और सलमान ने ये चीज़ उसे दिखाई। तो ज़रूरत की जो दोस्ती है यहाँ सब करते हैं, कोई कम कोई ज़्यादा, और अली जब से आया तब से तो वो सबसे ज़्यादा मतलबी दोस्त है। और ताज्जुब की बात है, इस वीक दो दो टास्क हुई, इस वीक काफ़ी झगड़े भी हुए, एक दो बार you know लोगों को धक्का मुक्की भी की गई, लेकिन सलमान ने सारी चीज़ें इग्नोर करके रख दी। मतलब फुल ऑन स्क्रिप्टेड और सीरियल वाला मोड वो तो होना ही था, क्योंकि TV serial queen Ekta Kapoor आके बैठी हुई थी, लग ही नहीं रहा था कि भाई REALITY SHOW है। फुल ऑन स्क्रिप्टेड, एक टास्क प्लान कर लो और पूरा एपिसोड उसके ऊपर निकाल दो। इस वीक में क्या क्या नहीं हुआ यार। कविता कौशिक का जो you know आर्ग्यूमेंट इस वीक के स्टार्ट में हुआ, हालांकि उस तरफ वो गए ज़रूर, लेकिन कुछ भी नहीं बोला, बिल्कुल भी नहीं बोला। एजाज का जो झगड़ा था, एजाज के जो झगड़े में पवित्रा का कूदना, एक्सप्लेनेशन मांगना बिग बॉस से, पवित्रा पूनिया का, jaan kumar shanu का, उसको you know कविता को बोलना कि आप तो कैरेक्टर प्ले कर रही हो मेड इन चाइना, दुनिया भर की फप्पियां कसी गई कविता कौशिक के ऊपर, कुछ भी नहीं बोला गया। ये एक जो कैप्टनसी टास्क हुई राजा रानी की, जहां अभिनव और राहुल का बहुत ज़्यादा हुआ, एक दूसरे के पर्सनल लाइफ, प्रोफेशन, हर जगह कटाक्ष किए गए, बहुत you know below the belt वाली बातें हुई। अभिनव ने थोड़ा एक छोटा सा पुश भी किया था राहुल को, कुछ बातें नहीं हुई। एक वो ये जो कैप्टनसी टास्क एक और हुई जहां पर कि you know jasmine बैठ के गई थी बॉक्स के अंदर बैग वगैरह रख के, कुछ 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 मुद्दे टच ही नहीं किए इस चूतिए दबंग ने, और इसके you know भड़वे फैंस इसको दबंग बोलते हैं, मेगा स्टार बोलते हैं। वैसे आपको पता तो चलेगा ही मेगा स्टार की औकात। अब ये सातवां वीक चल रहा है और ये Bigg Boss 14 अब तक you know TRP में एकदम सबसे नीचे के पायदान पर पड़ा हुआ है, 1.1, 1.6 के ऊपर ये बढ़ता ही नहीं है। और मतलब एक ज़माना हो गया जब बिग बॉस कभी टीआरपी में टॉप पर था, अब तो वो 400 साल पुराना जो इतिहास है ना, सलमान के अंदाज में बोलूँ तो 400 साल पहले कभी बिग बॉस टीआरपी में टॉप पे आया होगा। अब तो जब से ये सीजन स्टार्ट हुआ, सो कॉल्ड टीआरपी किंग भी आके चले गए, फुद्दू फटरीना भी आके चले गई, जिन्होंने पिछला सीजन you know superhit कराया था, लेकिन फिर भी ये सीजन फ्लॉप होता जा रहा है। एंड जैसा कि मैंने मेरे you know YouTube channel पे कम्युनिटी टैब में एक पोल किया था, जहां तकरीबन 4000 के ऊपर कुछ वोट आए, 85% लोगों का मानना जो था ना वो फिर से सही इस एपिसोड में उस पर एक सर्टिफिकेशन हो गया उसका, SALMAN khan की पुअर पथेटिक होस्टिंग ना बिग बॉस को ले डूबेगी। ये जितनी you know casual hosting करता है, पता नहीं कैसे लोग हैं जो इसको बीइंग ह्यूमन बोल देते हैं। अब you know जो सलमान की पेड पीआर आर्मी है वो लग गई है डिफेंड करने में, और भाई का ड्राइवर और असिस्टेंट कोरोना पॉजिटिव हो गया था, ये तो गनीमत है कि भाई आए शूटिंग करना। अब कौन से तीर मार लिए शूटिंग करके आके। सलमान जो काम करता है वो तो वर्क फ्रॉम होम भी हो सकता है, आपको क्या बस वीटीवी के थ्रू कनेक्ट करना है, है? तो फिर वही जूम पे या व्हाट्सएप पे कॉल, वीडियो कॉल करके भी weekend ka vaar होस्ट किया जा सकता है। जिस तरह से सलमान होस्ट करता है, मैं समझ रहा हूँ सलमान की जगह किसी चूते को भी खड़ा कर दो, वो भी अच्छी होस्टिंग कर लेगा, क्योंकि कान के ठट्टे में आएगा सलमान, ये चार लाइनें बोल दो, बोल दिया, बाकी एक टास्क प्लान करवा देंगे, ठीक है, आप हंसते रहना, गाना गाते रहना, हैं, जब कोई बात बिगड़ जाए, मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा। सलमान कितना चूतिया लग रहा था, सलमान के फैंस को बहुत अच्छा लग रहा होगा, बट आज तो सलमान ने मतलब ये नो चूतियापंती की सारी हदें पार कर दी। बहुत कुछ मन कर रहा है लेकिन मैं बोल नहीं पाऊंगा, पर आप मेरी भावनाएं समझ जाइए कि सलमान के लिए मैं कैसे कैसे शब्द इस्तेमाल करना चाहता हूँ। ताज्जुब की बात है कि ऐसी बकवास और लचर और थर्ड क्लास होस्टिंग को भी कई लोग you know love you love you बोल के you know चने के झाड़ पर चढ़ा देंगे। कोई भी, कोई भी मुद्दा नहीं उछाला गया, कोई भी मुद्दा नहीं उठाया गया। इनफैक्ट रुबीना और अभिनव के पीछे तो मतलब ये हाथ धो के पड़ गए। देखिए गलत हैं, मैं मानता हूँ गलत है, लेकिन अगर रुबीना कुछ बोले तो ऑडियंस प्लीज़ प्लीज़ चुप हो जाओ, प्लीज़ प्लीज़, हाँ मैडम आप बोलिए। मतलब ह्यूमिलेट करना है, मतलब ऐसा है कि हमें अच्छे से पता है कि रुबीना you know show में कुछ कंटेंट नहीं दे रही है, लेकिन अब आप लोगों ने ऐसी डील करी है कि भैया आप उसे ह्यूमिलिएट करोगे, बदले में ट्रॉफी दे दोगे, तो भाई ये चीज़ तो हम तो अच्छे से डिकोड कर चुके हैं कि आपको हर वीक रुबीना अभिनव की you know बेइज्जती करनी है, कॉन्ट्रैक्ट साइन करा के आए होंगे आप कि you know आप कंटेंट दो मत दो, बस हम आपको बेइज्जत करेंगे, आप ट्रॉफी लेके चले जाओ। वैसे भी आपकी जो टॉप फाइव की जो लिस्ट है वो तो ऑलरेडी तैयार हो चुकी है। आप राहुल को यूज़ करोगे पिछले साल के you know पारस छाबड़ा की तरह एंड तक खींच के ले जाओगे, जैसे अभी जान को आप खींच के लाए हो यहाँ तक बगैर किसी मेरिट के, बगैर किसी स्किल के उस युवती को यहाँ तक खींच के ले आए हो आप। राहुल तो टैलेंटेड है और अच्छा सिंगर भी है, गेम भी अच्छा खेलता है, लेकिन आप उसको पारस छाबड़ा की तरफ टॉप फाइव में ले जाके छोड़ दोगे, टॉप थ्री में आप बिठा दोगे जाके रुबीना को, जासमीन को, एजाज को, वहां पर आप अपना गेम प्लान कर दोगे, ऊपर नीचे ना किसी का नाम ऊपर नीचे कर दोगे और भाई वाह जिता दोगे। भरपूर तरीके से SALMAN khan यहाँ पे उसी प्लान को अंजाम दे रहा है। आ, कविता ने बहुत मुद्दे भी उठाए थे पहले भी, और मैंने तो अपने weekend ka vaar का जो मिनी weekend ka vaar था मैंने कहा भी था कि कविता की बैशिंग करेंगे लोग, क्योंकि सलमान की बायस होस्टिंग के ऊपर कविता कविता ने कहा था। तो आज कविता ने कुछ बोलना शुरू किया तो सलमान लेट गया, सो गया। ये अव्वल नंबर का ऐसा चूतिया लग रहा था ना कि भाई उसको चार घंटा वहीं के वहीं लगा दो, होगा दबंग तो अपने घर का, लेकिन साले पब्लिक के प्रति कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है या नहीं, अकाउंटेबिलिटी है या नहीं। नाम के लिए बोलता है कि ये ना हमारा शो है, ये है वो है, यहाँ सब रियल होता है, कुछ भी स्क्रिप्टेड नहीं होता, कोई एक्टिंग नहीं होती। तू साले एक्टिंग करता है आके वहां पे, और बस तेरे जो बैठे हुए हैं लोग पीआर वाले वो बस वाह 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 भाई भाई भाई। कई लोग तो सलमान के कपड़ों की तारीफ, कई हेयर स्टाइल की तारीफ, वहाँ कलर की हुई दाढ़ी की तारीफ, मतलब ऐसी तारीफें करते हैं और पब्लिक को चूतिया बनाते हैं और पब्लिक बन भी जाती है। सबसे बड़े आश्चर्य की बात तो यही है। यहाँ हम गला फाड़ फाड़ चिल्लाते हैं कि भैया थोड़ी अपनी भी अक्ल लगाओ, सच देखो, लेकिन नहीं, लोगों को तो बदतमीज भेड़ चाल में चलना है। हूबहू भेड़ चाल यहाँ भी चली लोगों ने, मतलब you know जरूरत की दोस्ती के लिए अली का नाम ही नहीं दिया किसी ने, है? मतलब आप देख लीजिए घर वालों का एक you know कुएं के मेढक होते हैं, वो उसी तरीके से सोचते हैं। किसी ने भी नहीं सोचा। सोचने से याद आया jaan kumar shanu, उसे अली ने नॉमिनेट किया, वो फिर भी अली के पीछे पीछे घूम रहा। सलमान ने उसे रियलाइज कराया कि तू जाएगा बच्चे लाल तो तू अली की वजह से जाएगा, एजाज की वजह से नहीं जाएगा। यही चीज़ एजाज ने भी समझाई थी, लेकिन जान तो जान है, उसे कौन समझाए। हूबहू यही फंडा अभिनव का भी है भाई, उसको कोई कब तक समझाए, उसको कोई कब तक समझाए। इधर अगर हम ध्यान से देखें तो you know Rahul कुछ बोले तो रुबीना और अभिनव दोनों का साथ में कूदना लाजमी है। उधर रुबीना और अभिनव कुछ बोले तो फिर राहुल का भी बीच में कूदना लाजमी है। दोनों मतलब कहीं ना कहीं एक ऐसा you know you know दुश्मन, you know एक हीरो एक विलन टाइप का मेकर्स बनाने की बहुत कोशिश कर रहे हैं कि इधर राहुल उधर रुबीना। एकता कपूर ने भी राहुल और रुबीना को साथ में रखा। एकता कपूर ने भी वो जो बदले वाली टास्क की ना, वहां पर एजाज ने भी खुन्नस दिखाई। और जासमीन तो भाई ऐसी मतलब गर्दुली है, जासमीन के बदलते हुए तेवर के ऊपर सलमान को बहुत कुछ बोलना था, लेकिन नहीं, कुछ नहीं बोला।
बोलेगा कैसे भाई, स्क्रिप्ट में ही नहीं लिखा था, इंस्ट्रक्शंस ही नहीं मिले थे, हैं? चाहे वो बदले की टास्क हो या फिर you know बीच में बैठकर ज़रूरत की दोस्ती। जासमीन इतना बोलती है भाई, अब तो मतलब nikki tamboli पीछे रह गई है और जासमीन कन इतना कनकनाती है उसके एनाकोंडा के आने के बाद। और ताज्जुब की बात है यार, इतनी बदतमीज, निहायत ही घटिया है ये, औरत के नाम पर कलंक है ये जासमीन। आज भी आपने देखा होगा वो बदले की जो टास्क चल रही थी वो मार रहे थे, तो जब कविता ने वो फॉर्म लगाया तो भाई क्या शी चोक्ड मी, मतलब। और जो अली ने दोनों जो हाथों से ऐसा पैक कर दिया था कविता का मुंह, कविता ने तो कोई इश्यू नहीं बनाया। लोग मुझे कह रहे कि अब मैं कविता का पीआर हूँ, भाई पहले वीक में लोग मुझे बोलते थे मैं रुबीना का पीआर हूँ, फिर मैंने दो तीन वीक राहुल की अच्छी तारीफ की तो लोग बोलते तू राहुल का पीआर है। अब लोग बोलने लगा भाई तू कविता का पीआर है। मतलब मेरे बारे में तो लोग इतनी जल्दी समझ जाते हैं, सोच लेते हैं, स्टिकर लगा देते हैं, खुद के गिरेबान में कोई झांक के नहीं देखा कि कितने विशुद्ध चूतिए लगते हैं वो लोग जो मुझे आए दिन किसी न किसी का पीआर बना देते हैं और फिर मैं उसकी बुराई कर दूं, अबे तू हेटर है भाई, अबे तू नेगेटिविटी फैलाता। मतलब मुझे जज करने में तो लोग बड़ी जल्दी you know टूट पड़ते हैं, लेकिन जो खुद के कंटेस्टेंट है उनको वो बाप जमाने में जज नहीं कर पाते हैं, हैं? वो गलत भी करेंगे तब भी नहीं नहीं वो सही है, वो सही है, वो सही है। मतलब जुम्मा जुम्मा एक महीने पहले तक ना कोई तंबोली को जानता था, ना कोई जान को जानता था, ना कोई ये पुनिया को जानता था, ना कोई Rahul Vaidya का नाम लेता था। अब जब बिग बॉस में आ गए, you know दो पचास दिन होने आ गए हैं, तो वो लोग भी जो मुझे दो साल से देख रहे हैं, तीन साल से देख रहे हैं, वो भी गाली देना शुरू कर चुके हैं। मतलब एक कंटेस्टेंट को अपना भगवान मान लेते हैं ऐसे लोग, और वो लोग फिर मुझे रातों रात जज कर लेते हैं, जबकि अपने कंटेस्टेंट की कमियां ये लोग नहीं देख पाते। ठीक उसी तरह जैसे घर के अंदर के जो कंटेस्टेंट हैं उन्हें अपने में कमियां नहीं दिखती हैं, लेकिन दूसरे कंटेस्टेंट में सारी कमियां दिखती हैं। एजाज को ही फॉर एन एग्जाम्पल, एजाज ने अपनी वो बदले की कार्रवाई में सबको लपेट दिया ऑलमोस्ट, लेकिन खुद की कमियां नहीं दिखती। खुद की कमियां कोई सुनना भी स्वीकार नहीं करता है, चाहे वो ज़रूरत की दोस्ती हो, चाहे ये बदले की कार्रवाई, लोग अपने पॉइंट रखें तो बीच में सबका कूदना बहुत ज़रूरी होता है। भैया यही है इस वीकेंड का मोटा मोटा लबो लबाब। बात करने के लिए weekend ka vaar में कुछ भी नहीं था, एक ज़रूरत की दोस्ती की टास्क शुरू कर दी तो भाई एंड तक उसी को खींच लिया। तुम्हारी दोस्ती मतलब की है, तुम्हारी ये है। अब SALMAN khan, ये ज़रूरत की दोस्ती जो तुझे आज दिखाई दे रही है ना, सात वीक के बाद, ये हमें वीक वन में दिखाई दे गई थी, लेकिन तेरी गाड़ी इतनी स्लो है कि हम बताएं क्या, और हमारा जो ऑब्जर्वेशन है वो इतना फास्ट है कि वहाँ तक अभी कई लोग पहुँच भी नहीं पाए हैं, क्योंकि हम चीज़ें काफ़ी एडवांस में देख चुके हैं, तो लोगों को समझ में नहीं आती हैं कि भाई डीएसके बोल क्या रहा है, है? हम तो वीक वन में से कह रहे हैं कि मतलब की दोस्ती है, ज़रूरत की दोस्ती है, ज़रूरत के लिए गधे को पाप बना ले, तो तुझे वो चीज़ सातवें हफ्ते में दिखाई दी है, तो मतलब ऐसा लग रहा है कि जब फाइनल वीक आएगा तब तेरी आंखें खुलेंगी, तब तू लताड़ेगा कि अली तू क्या बकवास कर रहा है, जासमीन तू तो you know वो ओवर एक्टिंग की दुकान बन चुकी है। jaan kumar shanu तो बेचारा निकल ही गया, अदरवाइज उसको तो आई थिंक दो तीन वीक पहले ही निकाल के बाहर फेंक देना था। वो भी चार बातें सुना कि उसकी औकात क्या है jaan kumar shanu की। अभी मैंने एक अनसीन देखा जहां पर अली कह रहा था कि ये ना Rahul Vaidya बहुत बिजी रहता है, बहुत सारे शो करता है, और ये निसरलाल नेपोगेट बोलता है कि इसने भी हजारों शो किए। अबे हजारों शो किए तो, तो बिग बॉस में क्यों आया तू है? एक तरफ बोलता है कि तेरे बाप ने तेरे लिए कुछ नहीं करा, तो हजारों शो कौन करा गया था? एलियन है या ऊपर से इंद्रदेव आए थे तेरे हजार शो कराने। एक तरफ बोलता है इसके बाप ने इसके लिए कुछ नहीं किया, तो हजार शो कहाँ से पैदा होते से मिल गए। वैसे jaan kumar shanu पे टिकता हूँ, मेरे को एक कमेंट आया कि भाई jaan kumar shanu की मम्मी ने बोला कि अब टीआरपी गिर जाएगी, अब टीआरपी बनने तो दो, गिरेगी तो तब ना। और तुम्हारा लौंडा कौन सा शाहरुख खान है, SALMAN khan है, जो अपने पूरे you know shoulder पे शो को कैरी करके चल रहा है। मतलब गलत फहमियाँ इस कदर है, जास्मिन को गलत फहमी है, jaan kumar shanu को गलत फहमी है, ये Aly Goni को गलत फहमी है, एजाज को गलत फहमी है, एंड सबसे बड़ी गलत फहमी SALMAN khan को है कि वो बहुत अच्छा होस्ट है। ये Bigg Boss reality show scripted नहीं है, कोई एक्टिंग नहीं कर सकता। भर भर के भाई गलत फहमियाँ हैं, भर भर के गलत फहमियाँ हैं। कोई गलत फहमी का गुलाब जामुन सलमान को भी खिला दे जाके। सो, इस weekend ka vaar के लिए दो ही बातें कहूंगा। एक तो क्या अखंड लेवल का बवासीर बनाकर रख दिया, दूसरा सत्य और कड़वा वचन यह है कि Kyonki Bigg Boss bhi kabhi REALITY SHOW था, इसमें अब रियल जैसा रियलिटी जैसा कुछ नहीं भैया, ये फुल ऑन स्क्रिप्टेड है। आज तो एकता कपूर भी थी, तो मतलब जैसे एकता कपूर क्या नहीं होता है सीरियल्स में, एक पार्टी का सीन है तो वो चार एपिसोड तक वही पार्टी चलती रहती है, और पहले एपिसोड में अगर हीरोइन सीढ़ी से उतर के आ रही है तो पांच एपिसोड लग जाते हैं आखिरी सीढ़ी पर पहुंचने में। वही था weekend ka vaar का हाल। एक टास्क शुरू की जरूरत की दोस्ती एंड तक खींच मारा, पूरा एपिसोड निकाल दिया, कुछ भी नहीं किया, कोई मुद्दे टच नहीं किए, कौन गलत था कौन सही, कुछ भी नहीं। क्यों? क्योंकि सलमान की बम में दम ही नहीं है कि एपिसोड देख सके, और इसकी बात बोल देता है कि वो सारे एपिसोड देख के आता है।
Oh my God! Wow!
एनीवे वीडियो खत्म करता हूं, अपने समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Subscribe तो कोई करता है नहीं, तो बोलने से कोई फायदा भी नहीं है। Thank you so much.